नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. शनिवार के दिन चौथा नवरात्रा है। मां कुष्मांडा की इस दिन आराधना की जाएगी। हल्की हंसी से ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण माँ का नाम कुष्मांडा पड़ा, जिसे हम कुम्हड़ा भी, कुष्मांडा का मतलब कुम्हड़ा होता है। माँ को कुम्हड़ा बहुत प्रिय है और ज्योतिष में बुध से माँ का संबंध है और इस बार मां कुष्मांडा की आराधना 28 मार्च शनिवार के दिन होगी। माँ को प्रसन्न करने के लिए तमाम उपाय किए जाते हैं और आज हम आपको तीन उपाय बताएंगे जो आप बिना किसी तामझाम के घर में सिंपल तरीके से पूजा कर सकते हैं। इस दिन माँ को कुम्हड़ा अर्पित करने का भी विधान है और इस दिन कुम्हड़ा का सेवन भी करना चाहिए। कहते हैं इस दिन अगर कुम्हड़ा का सेवन किया जाए तो आर्थिक स्थिति अच्छी रहती है और स्वास्थ्य भी अच्छा होता है। माँ की पूजा हरे कपड़े धारण करके करनी चाहिए। हरे कपड़े पहनकर माँ को हरी इलायची या फिर हरा सौंफ अर्पित करें और साथ ही ओम कुष्मांडा देव्यै नमः, ओम कुष्मांडा देव्यै नमः इस मंत्र का कम से कम 108 बार या अपनी मर्जी के अनुसार जप करें और आप चाहें तो सिद्ध कुंजिका स्त्रोत का पाठ भी कर सकते हैं। अगर आपका बुध गड़बड़ है, बुध खराब है, तब ऐसे में बुध को ठीक करने के लिए आपकी जितनी उम्र है उतनी ही हरी इलायची माँ को अर्पित करें। लेकिन करने का भी तरीका है। जैसे आपने, आपकी उम्र मान लेते हैं 25 साल है, तो 25 हरी इलायची लीजिए। अब एक इलायची हाथ में लें और फिर बोलें ओम बुम बुधाय नमः, फिर माँ को अर्पित कर दें। फिर एक इलायची लें, फिर बोलें ओम बुम बुधाय नमः और माँ को अर्पित कर दें सभी इलायची। और बाद में सभी इलायची को इकट्ठे करके हरे कपड़े में बांध के और अपने पास सुरक्षित रख लें। कहीं भी रख सकते हैं, अपने बेडरूम में भी रख सकते हैं। और अगले नवरात्रि तक इसको रखें। फिर अगले नवरात्रि के बाद जब आएगा नवरात्रि उस समय आप इसका यूज कर सकते हैं, खा सकते हैं। ये प्रसाद है, कोई दिक्कत नहीं है। और आपकी वाणी भी अच्छी होती है, आपकी स्किन अच्छी होती है, आपकी स्किन की समस्या भी नहीं होती और साथ ही बुध भी अच्छा होता है। तो इस तरह से आप करें, आपको लाभ होगा। अब हम बच्चों के लिए बताते हैं। अगर आपके घर में बच्चे, चूँकि बुध बुद्धि का कारक होता है, तो हर माता-पिता को चाहिए कि बच्चों के अच्छे शिक्षा के लिए कागज़ पर बच्चे का नाम सिंदूर से लिखिए, सफ़ेद कागज़ पर, और उस पर तांबा का एक सिक्का रख दें। फिर माँ के सामने रख दें इस सिक्के को कागज़ के साथ ही, और दूसरे दिन बच्चे के बैग में, स्कूल बैग में आप रख दें, रहने दें। आपके बच्चे का जो व्यवहार है वो बेहतर होगा, उनकी बुद्धि सही डिसीजन लेगी, पढ़ाई अच्छे से करेंगे।
अब बात करें अगर इस दिन माँ को सौभाग्य की वस्तु भी अर्पित करने का विधान है और माँ को चना, गुड़, हलवा, कुमड़ा का भोग भी लगाया जाता है इस दिन। आपको कुछ मिले ना मिले, कम से कम गुड़ तो होगा ही घर में, माँ को गुड़ का भोग लगाएं। अगर हरी इलायची है तो अति उत्तम, माँ को हरी इलायची का भोग भोग लगाएं। जीवन में धन की कमी कभी नहीं होगी और सही समय पर सही डिसीजन लेकर आप जीवन में ऊंचाइयों पर पहुंच जाएंगे। वैसे तो माँ को धनिए की पंजीरी का भी भोग लगाने का इस दिन विधान है। अगर आपके लिए संभव हो तो ऐसा जरूर करें। शुभ पहर में अपनी इच्छा अनुसार हरी इलायची करके आप अपने पास रखें, खाते रहें और इस हरी इलायची का जितना दिन तक आप यूज कर सकते हैं, आपकी मर्जी, जितना मर्जी में आप संख्या में चढ़ाएं। तो इस तरह से हमने आपको इलायची के ही तीन उपाय बताए। तो कोई भी आप उपाय करें आपके लिए बेहतर है। अगर तुलसी के पत्ते पर सिंदूर लगाकर रात में नाभि के पास रखकर सोइएगा तो कहते हैं माँ की असीम कृपा आप पर हो जाती है। तो इस तरह से आप मां कुष्मांडा की कृपा बहुत आसानी से पा लेते हैं, आपका बुद्धि भी मजबूत हो जाता है। हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव।